नमस्कार, News4Nation में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ युवराज। Bihar के डिप्टी सीएम Tarkishor Prasad ने कल Bihar के लिए 2021-22 का Budget पेश किया। कुल Budget की राशि दो लाख अट्ठारह हजार तीन सौ तीन करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए। वहीं Nitish Kumar ने इस Budget को संतुलित बताया है और यह भी कहा है कि यह Budget सभी वर्गों के हित में है। उन्होंने यह भी कहा है कि 2005 से Bihar की जो विकास दर है वह डबल डिजिट में चल रही है और यह Budget इस डबल डिजिट को बरकरार रखने में महत्वपूर्ण साबित होगा। और आपको बताते चले, सात निश्चय पार्ट टू के लिए भी Nitish Kumar ने इस Budget में चार हजार छह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। उन्होंने यह भी कहा है कि जिस प्रकार की विकास Bihar में चल रही है वह इस Budget से और भी मजबूत होगी। आइए आपको अब इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं और यह बताते हैं कि इस Budget में किस सेक्टर के लिए कितने रुपए स्वीकृत किए गए हैं। Budget की बड़ी बातें की जाए तो सात निश्चय पार्ट टू के लिए कुल चार हजार छह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। वहीं इसमें यह भी बताया गया है कि इस Budget से तीन नए विश्वविद्यालय खोले जाएंगे, जिसमें पहला विश्वविद्यालय इंजीनियरिंग का होगा, दूसरा मेडिकल का और तीसरा खेल का। इस Budget में यह भी है कि पाँच जिलों में फार्मेसी कॉलेज खोले जाएंगे। पाँच लाख तक बिना ब्याज का कर्ज महिलाओं के लिए दिया जाएगा। इसके लिए दो सौ करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए। चार सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे पीएम स्वच्छता अभियान पर। सभी गांवों को इसमें स्वच्छता अभियान में शामिल किया जाएगा। डेढ़ सौ करोड़ रुपए से सभी गांवों में लगने वाली है सोलर लाइट है। तीन सौ करोड़ रुपए गांवों में बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था और बाल हृदय योजना लागू करने के लिए खर्च होंगे। नीतीश के इस Budget में यह भी प्रावधान है कि दो हज़ार तीस तक शत प्रतिशत साक्षरता का लक्ष्य Bihar में रखा गया है। Budget में यह भी लिखा गया है कि दस नए मेडिकल कॉलेज इन जिलों में खोले जाएंगे। यह जिले हैं वैशाली, बेगूसराय, सीतामढ़ी, मधुबनी, जमुई, सिवान, बक्सर, पूर्णिया, सारण और समस्तीपुर। तो जैसा कि आपने देखा, इस Budget में सभी वर्गों को ध्यान में रखा गया है और फिर विकास की सभी महत्वपूर्ण योजनाओं को लगातार बढ़ाने का भी आग्रह किया गया है। डिप्टी सीएम सह वित्त मंत्री Tarkishor Prasad ने यह भी कहा है कि यह Budget सात निश्चय पार्ट टू को आगे बढ़ाने में कामयाब होगा। इससे युवाओं को बल मिलेगा और सभी युवा शिक्षा, उच्च शिक्षा लेने के लिए भी तत्पर रहेंगे। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. यहाँ आपको मिलेगी खबर, खबरों से भी आगे। धन्यवाद।